हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपना चैनल 10th masti में। मैं हूं सुखदेव कुमार। आज जो है केसी सिन्हा का मैथ पढ़ाने जा रहा हूं। चैप्टर है आठ दशमलव एक, क्वेश्चन नंबर सात से है, क्योंकि इससे पहले का हिसाब जो है पहले वीडियो में मैं बना चुका हूं। तो क्वेश्चन नंबर सात से मैं शुरू कर रहा हूं। इसमें कहता है कि यदि साइन थीटा बराबर चार बटा पाँच, इसमें है कि यदि साइन थीटा इक्वल टू दिया हुआ है चार बटा पाँच, तो कॉस थीटा और टेन थीटा का मान ज्ञात करना है। तो जानते हैं कि साइन थीटा बराबर होता है पी बाई एच, यानी लंब बटा कर्ण होता है। तो लंब और कर्ण दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, आधार निकाल लेंगे। आधार बराबर सूत्र होता है रूट अंडर कर्ण स्क्वायर घटे लंब स्क्वायर। तो कर्ण देख रहे हैं यहाँ पर कितना है, पाँच है, तो पाँच का स्क्वायर और घटे लंब कितना है, चार का स्क्वायर हो जाएगा। तो पाँच गुना पाँच पच्चीस और चार गुना चार सोलह, घट गया आ गया नौ, नौ का वर्गमूल हो जाएगा तीन। तो आधार निकल गया आपका, आधार निकल गया कितना, तीन निकल गया। तो अब जो पूछता है वो लिख देंगे, ध्यान दीजिएगा। कॉस थीटा यानी कॉस थीटा, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटा कर्ण होता है। तो आधार कितना है इसका, तीन निकला है, कर्ण कितना है, पाँच है, तो तीन बटा पाँच आंसर हो गया। अब है टेन थीटा, हाँ तो टेन थीटा बराबर, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटा आधार। तो लंब आपका पी कितना है, चार है, आधार कितना निकला है, तीन है, तो चार बटा तीन हो गया। अब चलिए अब हम इसका दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। इसका दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है साइन ए बराबर, साइन ए बराबर तीन बटा चार है, तो इसमें कॉस ए और टेन ए का मान ज्ञात करना है। तो साइन बराबर क्या होता है, पी बटा एच, तो इसका बी यानी आधार निकालना है। आधार बराबर क्या होगा, पी बटा, तो यहाँ हो जाएगा एच स्क्वायर और घटे पी स्क्वायर। एच यानी कर्ण कितना है, चार का स्क्वायर और घटे तीन का स्क्वायर का रूट हो जाएगा। तो चार चौका इस सोलह घटे नौ, सोलह में से नौ घटेगा कितना होगा, सात। और इसका वर्गमूल तो होगा नहीं, इसलिए इतने रह जाएगा। अब इधर जो कहता है हम निकाल देंगे, ध्यान से देखेंगे आप लोग। यहाँ पर क्या कह रहा है निकालने के लिए, कॉस ए और टेन ए का मान ज्ञात करना है। तो कॉस ए का मान ज्ञात करने के लिए हम क्या लिखें, कॉस ए बराबर क्या होता है, बी बटा एच। आपका बी कितना निकला है, रूट सात, और एच कितना है, एच चार है, तो यही आपका आंसर हो गया। अब कहता है टेन ए बराबर, टेन ए बराबर होता है पी बटा बी यानी लंब बटा आधार। तो पी कितना है, तीन है, पी कितना है, तीन है, आधार कितना है इसका, रूट अंडर सात है, तो तीन बटा रूट सात, ये आंसर हो गया सात का। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि साइन थीटा इक्वल टू तीन बटा पाँच, साइन थीटा इक्वल टू तीन बटा पाँच है, तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, पी बाई एच। पी और एच दिया हुआ है तो क्या निकालेंगे, बी निकालेंगे। बी निकालने के लिए क्या करेंगे, एच स्क्वायर घटे पी स्क्वायर। तो एच कितना है, पाँच का स्क्वायर, और पी कितना है, तीन का स्क्वायर। पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस और घटे तीन का स्क्वायर नौ, घट के आ गया कितना, सोलह, सोलह का वर्गमूल होता है चार। अब हमारा आधार निकल गया, बी निकल गया। अब क्या करेंगे, कॉस थीटा और टेन थीटा का मान निकालना है। क्या है, कॉस थीटा, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, बी बटा एच होता है। बी कितना है इसका, चार है, एच कितना है, पाँच है, ये आंसर निकल गया। उसके बाद कहता है टेन थीटा का इक्वल टू होता है पी बाई बी यानी लंब बटा आधार। पी कितना है इसका, तीन है, अभी क्या चार है, यही निकालना था, तो क्वेश्चन सॉल्व हुआ। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है कि कॉस थीटा इक्वल टू चार बटा पाँच, तो टेन थीटा की गणना करना है। यानी कॉस थीटा देखिएगा कितना आसानी से निकल जाएगा। कॉस थीटा इक्वल टू कितना है, चार बटा पाँच है, तो जो दिया रहता है कॉस थीटा इसको इसी का सूत्र लिखते हैं। तो ये हो गया कथी, बी बटा एच। तो बी बटा एच जब है तो पी का मान हम निकालेंगे, पी यानी लंब निकालेंगे, तो पी बराबर होता है एच स्क्वायर और घटे बी स्क्वायर। देखिएगा एच कितना है, पाँच का स्क्वायर, और बी है कितना, चार का स्क्वायर हो जाएगा। पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस और चार के स्क्वायर हो जाएगा सोलह, पच्चीस में से सोलह घटेगा नौ हो जाएगा। नौ का वर्गमूल कितना हुआ, तीन हुआ, नौ का वर्गमूल तीन हुआ। अब इसमें क्या कहता है निकालने के लिए, टेन थीटा का मान। देखिएगा टेन थीटा का मान आसानी से निकल जाएगा। टेन थीटा इक्वल टू क्या होता है, पी बाई बी। तो पी कितना है, तीन, यानी लंब कितना है, तीन, और बी है आपका आधार है कितना, चार। यही आंसर हो गया। तो क्वेश्चन नंबर नौ तक हम सॉल्व कर लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस में दो प्रश्न है। पहला है यदि टेन थीटा इक्वल टू तीन बटा चार तो कॉस थीटा और साइन थीटा का मान ज्ञात करना है। देखिएगा यहाँ दिया हुआ है tan theta equal to, tan theta equal to दिया हुआ है थ्री बाई फोर, यानी तीन बटा चार। तो चूंकि जानते हैं कि टेन थीटा का सूत्र होता है लंब बटा आधार, यानी पी बटा बी होता है। तो लंब आधार जब दिया हुआ है तो कर्ण ना निकालेंगे, यानी कर्ण, कर्ण एच निकालेंगे। एच बराबर क्या सूत्र होता है, पी स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर का रूट। पी कितना है आपका, तीन है, बी कितना है, चार है, तो तीन के स्क्वायर प्लस चार के स्क्वायर, तीन तिहाई नौ प्लस सोलह, ये हो जाएगा कितना, पच्चीस। पच्चीस का वर्गमूल होगा पाँच। तो अब ध्यान दीजिएगा, जो कहेगा वो निकाल देंगे। इसमें क्या कह रहा है, कॉस थीटा और साइन थीटा का मान ज्ञात करना है। देखिएगा कॉस थीटा, कॉस थीटा का इसको होता है क्या, बी बटा एच। बी कितना है इसका ध्यान से देखिएगा, चार है, और एच कितना निकला है, पाँच। यही आंसर हो गया। अब कहता है साइन थीटा का मान, तो साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, पी बाई एच, यानी पी कितना है, तीन है, और एच कितना है, पाँच है। यही आपका आंसर आ गया। तो अब हम क्या किए हैं, नौ का दस का, दस का पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। दस का दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से देखेंगे आप लोग। दस के दूसरा में कहता है टेन ए बराबर, टेन ए बराबर चार बटा तीन है, चार बटा तीन है। तो कहता है कि कोण ए के अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है, हमने सभी त्रिकोणमितीय अनुपात यानी टेन ए के छोड़ के जो होता है वो सभी ज्ञात करना है। तो हम पहले क्या करेंगे, टेन थीटा का सूत्र लिखेंगे पी बाई बी, यानी लंब बटा आधार। तो इसको क्या करेंगे, लंब आधार जब दिया है तो एच निकाल लेंगे, यानी कर्ण निकाल लेंगे। कर्ण बराबर होता है पी स्क्वायर रूट अंडर जो होता है पी स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर यानी आधार स्क्वायर। पी कितना है इसका, चार है, चार के स्क्वायर हो जाएगा प्लस तीन का स्क्वायर हो जाएगा। तो चार का स्क्वायर हो गया सोलह और नौ, तीन का स्क्वायर हो गया नौ, तो सोलह नौ पच्चीस, अब पच्चीस का वर्गमूल हो गया पाँच। तो एच तो निकल गया, अब जो कहेगा वो निकाल देंगे। अब कहता है अन्य त्रिकोणमितीय सभी अनुपात निकालना है, तो सभी निकाल दीजिए। साइन ए बराबर पी बटा एच, पी कितना है इसका, चार है, एच निकला है पाँच, आंसर हो गया। अब कॉस ए निकालेंगे, कॉस ए बराबर बी बटा एच यानी आधार बटा कर्ण। तो बी कितना है इसका, तीन है, और कर्ण कितना निकला है, पाँच निकला है। अब टेन तो बाकी नहीं दिल ही है, साइन हो गया, कॉस हो गया। अब हम निकाल लेंगे कॉट थीटा। कॉट थीटा बराबर होता है बी बटा पी यानी आधार बटा लंब। तो आधार इसका है तीन और लंब है चार, यही आंसर हो गया। साइन कॉस हो गया, कॉट हो गया। अब निकालेंगे कॉसेक थीटा।
तो कॉसेक ए हो जाएगा, थीटा यहाँ ए है तो कॉसेक ए बराबर हो जाएगा एच बटा पी, यानी साइन के उल्टा न होता है कॉसेक, तो एच बटा पी यानी हो जाएगा ये पाँच अब बटा चार। अब एगो बचा हुआ है सेक थीटा, तो सेक थीटा, थीटा यहाँ पर ए है तो सेक ए बराबर क्या होगा, कॉस के उल्टा होता है, तो ए में हो जाएगा एच बटा बी, एच है पाँच अब बी है तीन, यही हो गया आंसर। तो आज जो है हम आपको केसी सिन्हा का आठ दशमलव एक का जो है क्वेश्चन नंबर सात से लेके दस तक सॉल्व कर दिया हूँ। आगे का जो भी सवाल बचा हुआ है अगले वीडियो में हम अपलोड करेंगे। और मुझे उम्मीद है कि यह चैप्टर जो है के तहत जो भी क्वेश्चन बना है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगता है, मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों से शेयर करें। Thank you for watching.